सभी शिक्षक भाई बहन, बिहार के सभी शिक्षक भाई बहन को आनंद कौशल का प्रणाम। आप लोग को आज जो सुनवाई हुई है, आज से हम लोगों का जो हियरिंग स्टार्ट हुआ है, उसके बारे में बहुत कुछ जानना होगा, समझना भी होगा। इसका इंतज़ार होगा आप लोग को। आज हम दिन भर कोर्ट में रहने के बाद आज अभी कुछ ज़रूरी मीटिंग अभी तक चल रहा था हम अपने एओआर साहब के साथ और सुंदरम साहब के साथ। उसके बाद अभी थोड़ा सा समय निकाल के आप लोग के बीच में उपस्थित हुए हैं। हमारे साथ माननीय हाई कोर्ट पटना से आए हुए एडवोकेट साहब हैं मृत्युंजय बाबू, जो लगातार तीन दिन से हमारे इस न्यायिक तैयारी में हम लोगों के साथ खड़े हैं। हमारे साथ संघ के प्रदेश के महासचिव आदरणीय राम, रामचंद्र यादव जी भी हैं, झाझा के हमारे जिला के उपाध्यक्ष आदरणीय जुगल किशोर यादव जी भी हैं, झाझा के जमुई जिला के मनोज यादव जी, राम प्रवेश यादव जी शिक्षक प्रतिनिधि भी हैं साथ में। आप लोग को आज बता दें कि सर जो भी हम लोगों का डिमांड है उसके लिए हम लोग लगातार न्यायालय में सुप्रीम कोर्ट में सात महीना से संघर्ष कर रहे थे और सात महीना के बाद आज से वह संघर्ष रियल में प्रारंभ हुआ है। आज का जो कोर्ट रूम का हालत था उसके बाद कई स्थितियाँ बदल चुकी है आज। आज बहुत सारा ऐसा बात है जिसको आपको बताना था, क्योंकि आज तक जो भी कुछ हो पाया है वह आप जैसे तमाम बिहार के भाई बहन के बदौलत ही हो पाया है, खास करके न्यायिक संघर्ष और सड़क के संघर्ष में। आज का कोर्ट रूम में जो बहस हुआ उसके पहले की जो हमारी तैयारी चल रही थी उसका आज हम लोगों को बहुत लाभ मिला। आज आदरणीय सुप्रीम कोर्ट के जो टॉप फाइव के सीनियर लॉयर हैं आदरणीय सी आर सुंदरम साहब, उनका ज़बरदस्त पूरा दिन तक उपस्थिति भी बना रहा कोर्ट रूम में और उनके द्वारा कभी कई ऐसे बातों को सामने में भी लाया गया जो माननीय सुप्रीम कोर्ट में सरकार के द्वारा बताया जा रहा था। उसमें जहाँ पर भी कुछ कमियाँ हो रही थी उसको सामने में बीच में ऐसे आज पूरा दिन सरकार के लिए निर्धारित था बातचीत करने के लिए, लेकिन इस बीच में सरकार के द्वारा जो कुछ ऐसा तथ्य लाया जा रहा था जो कि नियम के नियम से हटके था, उसके ऊपर ध्यान आकृष्ट कराया। इससे एक बात आज हम लोगों को बहुत मन में विश्वास हुआ कि जिन लॉयर के साथ हम अपने भविष्य को लेके आगे बढ़ रहे हैं, भविष्य निर्माण को लेके, उनके द्वारा पूरी तैयारी कर ली गई है। वह आज उनके बीच बीच में जो ध्यान आकर्षण आकृष्ट कराया गया है माननीय जज साहब का, उससे यह बात हम लोगों को समझ में आया है। यह हम लोगों के लिए बेहद अच्छा बात है कि हमारे जज लॉयर पूरी तरीके से तैयार हैं। आज का सर जो सुप्रीम कोर्ट की स्थिति रही, उसमें से एक बात जो इसका हम लोगों को पहले से थोड़ा सा आभास था कि सरकार इस मैटर को लंबा खींचेगी। लंबा कैसे खींचेगी वह आज सामने में आ चुका है, पूरा साफ हो चुका है तस्वीर। सरकार के मात्र एक लॉयर, क्या नाम था सर? दिनेश द्विवेदी। सरकार के तरफ से मात्र एक लॉयर दिनेश द्विवेदी साहब पूरा दिन तक अपनी बात को कोर्ट रूम में रखते रहे। ग्यारह बजे से शुरू हुआ हम लोगों का हियरिंग बहस, और ग्यारह बजे से एक बजे तक पहले राउंड में, और उसके बाद फिर दो बजे से कोर्ट चालू हुआ और ढाई बजे तक दूसरा मैटर चला, ढाई बजे तक दूसरा, और ढाई बजे से चार बजे तक, मतलब उधर दो घंटा और इधर डेढ़ घंटा, ये आपका कुल मिलाकर के साढ़े तीन घंटा सरकार के तरफ से मात्र एक लॉयर साढ़े तीन घंटा तक अपनी बात को रखते रहे। अब बहस सर आज से पूरा बहस प्रारंभ हो गया है सुप्रीम कोर्ट में। अब जो कुछ भी होगा वो बहस, कल तक हम लोगों के साथ जज साहब का पूरा सेंटिमेंट्स था, ऐसा पता चल रहा था कोर्ट में। जो इसके पहले चार जो बहस हुआ, जो चार जो सुनवाई हुआ सुप्रीम कोर्ट में, उसमें ऐसा लग रहा था कि माननीय जज हम लोगों के भावना को समझ रहे हैं, हम लोगों के बात को समझ रहे हैं और हम लोगों के पक्ष में, लेकिन उसका कोई लाभ हम लोग को आज के सुनवाई में नहीं देखने को मिला। आज के सुनवाई से यह साफ हो गया कि अब यह केस हम लोग अच्छा से अच्छा तर्क संगत एविडेंस के साथ बहस करके ही जीत सकते हैं। इसलिए अभी और अभी के से, आज के समय से, आज दिन से ही हम लोगों की चुनौतियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। इसके लिए हम लोगों के द्वारा अब आज से ऑफिशियली पूरी रात तैयारी प्रारंभ हो चुकी है। आज अभी शाम में वहाँ से सुप्रीम कोर्ट से निकलने के बाद ए ओ आर साहब जो हैं आदरणीय सुप्रीम कोर्ट के अजय कुमार सिंह जी, मृत्युंजय सर और ए ओ आर एक एस एल पी जो है हम लोगों का समस्तीपुर, उनका एस एल पी नंबर एक सौ उनहत्तर ऑब्लिक अठारह के ए ओ आर केशव रंजन जी, उनके साथ पहले सुप्रीम कोर्ट से आने के बाद पाँच बजे से साढ़े छः बजे तक का तैयारी हुआ। फिर पौने सात बजे हम लोग का ब्रीफिंग शुरू हो गया सुंदरम साहब के साथ, और उसके बाद वहाँ से साढ़े आठ बजे तक ब्रीफिंग चला उनके साथ। वहाँ से अभी आए हैं फिर यहाँ ए ओ आर साहब के चैम्बर में, और लगातार यहाँ हम लोगों की तैयारी जारी है। कल के लिए जो हम लोग को कोर्ट रूम में जाना है तो उससे पहले जो तैयारी किए थे और आज जो सरकार अपना कोर्ट रूम में बात रखा, और उसके बाद जो स्थिति निकल के आई है, उसकी तैयारी आज पूरे रात करने के बाद भी आज मतलब अभी से कंटिन्यू सुबह के आठ बजे तक तैयारी चलेगी। साढ़े आठ बजे फिर सुंदरम साहब पूरी तैयारी की समीक्षा करेंगे और दस बजे तमाम तैयारी और एविडेंस के साथ कोर्ट रूम में जाएँगे। आज का जो स्थिति है, ऐसे तो पूरा स्थिति कोर्ट रूम में थे आदरणीय मृत्युंजय जी, वो आप लोगों को बताएँगे, लेकिन हम भी कोर्ट रूम में थे और हमारे साथ संघ के महासचिव आदरणीय रामचंद्र यादव जी भी कोर्ट रूम में थे। जो बात हमको समझ में आया कोर्ट रूम में, वह सरकार के द्वारा यह एक प्रयास जो इसका आभास था कि सरकार इसको लंबा खींचेगी, लेकिन कितना लंबा खींचेगी आज वह सामने में दिखने लगा है। आज सरकार का मात्र एक अधिवक्ता अपनी बात को रखे और उस साढ़े तीन घंटा में रखे। कल कोर्ट रूम, कल कोर्ट मात्र एक बजे तक के लिए। कल के डेट में पूरा दिन कोर्ट नहीं, जैसा आज पूरा डे फुल डे कोर्ट था, कल मात्र एक बजे तक ही कोर्ट है, दो बजे से दूसरा मैटर रहेगा कोर्ट में। ये कोर्ट जो जिस, जिसमें हम लोगों की सुनवाई होने वह एक बजे तक है। अभी सरकार के तरफ से मुकुल रोहतगी साहब, गोपाल सुब्रमण्यम साहब, राकेश द्विवेदी साहब और उसके बाद अटॉर्नी जनरल साहब, चार आदमी ऑफिशियली अपने बात को रखने जा रहे हैं सरकार की तरफ से। चार आदमी अपने बात को रखेंगे तो आप समझ लीजिए सरकार की स्ट्रेटजी क्या है। कल आधा दिन है, आधा दिन में जब एक दिन पूरा एक सरकार के अधिवक्ता लेते हैं, कल चार बड़े अधिवक्ता उसमें अटॉर्नी जनरल शामिल हैं, वो अब उनकी क्या रणनीति है। तो आज हम लोगों को इतना समझ में आ गया कि वही सब बात जिसका कोई अर्थ नहीं, उसी को रखने में पूरा दिन सरकार बिता दी। सरकार का अभी के से लगता है कि कल आधा दिन है, पता नहीं उनके कितने लोग रखेंगे। फिर हम लोगों के पास एक दिन बृहस्पतिवार को बचता है, दो तारीख, दो अगस्त को, दो अगस्त को एक पूरा दिन हम लोग के पास बचता है। उसमें अगर कल सरकार की तरफ से पूरी बात हो जाती है तो हम लोगों के जितने भी वकील हैं, सुंदरम साहब और अन्य संघ के और अन्य कैविएटर और प्रतिवादी के वकील, उनको अपना बात रखना है। जब सरकार दो दिन तक अपनी बात को रखेगी तो निश्चित रूप से हम लोगों की तरफ भी आगे बहुत लंबा समय तक अपने बात को रखा जाना मजबूरी होगा और जरूरी भी होगा। सारे महा बड़े बड़े जो लॉयर हैं सब लोग अपने बात को रखेंगे। इसलिए इस बात के लिए अभी आप निश्चिंत हो जाइए, आपका बहस तो तैयार शुरू हो गया है, लेकिन यह सरकार के रणनीति के तहत जो हम लोगों को परेशान करने वाला सरकार का रणनीति, उसका कितना लंबा ये बहस, कितने दिन का ये बहस चलेगा, इस पर अब कुछ स्पष्ट बता पाना बहुत मुश्किल है। लेकिन जो कुछ भी हो, कल चले परसों चले, उसके बाद फिर कंटिन्यू हो, उसके लिए पूरी तरीके से हम लोग तैयार हो चुके हैं और आपका बहस जितना दिन भी चलेगा उसकी तैयारी में रहोगे। लेकिन स्थिति जो कोर्ट रूम में आज बना है, उससे एक बात साफ़ हो गया है कि सरकार पूरे तरीके से बहस करके वह अगर हमारी तैयारी नहीं रहेगी तो वो कोर्ट को गलत सलत जानकारी देके आगे बढ़ जाएगी। लेकिन आप आप आश्वस्त रहिए, आज के डेट में ही हम लोगों के अधिवक्ता आदरणीय सी ए सुंदरम साहब पूरे बहस के दौरान, जबकि सरकार के लॉयर को बोलना था, लेकिन उस दौरान सरकार जो कोर्ट में गलत बात को रख रही थी, जो एक्ट के खिलाफ था, जो रूल के खिलाफ था, वैसे बात को रख के जो मिसलीड करने का कोशिश की, तो वहाँ चार बार पूरे बहस के दौरान सी ए सुंदरम साहब ऑब्जेक्शन रेज किए और कोर्ट को यह बताए कि ये कानून के हिसाब से आपकी बात सही नहीं, और उसका प्रमाण भी दिए, और जिसको कि कोर्ट भी एडमिट, जज साहब भी एडमिट किए थे और जज साहब इस पर संज्ञान भी लिए हैं और सरकार अलर्ट भी हुई है कि हम अगर आप कुछ ऐसे वैसे बात को रखते हैं तो वहाँ पे ऑब्जेक्शन एविडेंस के साथ हो जाएगा। इसलिए थोड़ा सा सरकार अलर्ट हुई है आज के पोजीशन से, अब मिसलीड करना कोर्ट को उतना। लेकिन हमको एक चीज जो दिखा है कि आखिर उतने उतने सभी तरह लॉयर थे, हमारे एक लॉयर ही हर बात जो गलत था उस पर क्यों आर्गुमेंट कर रहे थे। तो ये कमी आज कोर्ट रूम में दिखी। बड़ा सब हम देख रहे हैं टॉप टेन के और कई लॉयर हैं कोर्ट रूम में अपने शिक्षकों की तरफ से, लेकिन हमारा किसी के ऊपर कोई टीका टिप्पणी नहीं है आज के रात में। हम सभी अपने भाई बहन से जो कैबिएटर हैं, जो प्रतिवादी हैं, जिनके द्वारा बढ़िया वकील रखा गया है टॉप टेन के, चाहे वो जो भी हों, उनके साथ रात दिन सर अभी काम करने का, आज रात पूरा काम करने का है और सभी लोगों को पूरी तरीके से अध्ययन करके कोर्ट में आने का जरूरत है एविडेंस के साथ। क्योंकि जब सारे लोग पैसा ले रहे हैं तो सारे लोगों को हम लोगों के पक्ष में हर मूवमेंट पर खड़ा होना पड़ेगा। सारे लोग को पैसा आखिरकार ऐसा नहीं है कि बिहार में सिर्फ सुंदरम साहब का पैसा शिक्षक दे रहे हैं और सारे लॉयर जो खड़े हैं उनका, तो सारे लोगों को किसी लॉयर की कमी नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि कोर्ट में लॉयर नहीं, उनका क्लाइंट को बहुत ज़्यादा एक्टिव होना चाहिए। तो जितने भी लोग हैं सब अपने अपने लॉयर के साथ पूरी तैयारी कर लीजिए और पूरी तैयारी करके कल से हम लोग कोर्ट रूम में आए कि कोई भी गलत बात कोर्ट में अगर रखा जाए तो तब सभी लॉयर उसका उसको तर्क के साथ, एविडेंस के साथ कोर्ट रूम को अवगत कराने का प्रयास करें। ऐसा बात है। और बहस के लिए तो बहुत थोड़ा तैयार होना करे पड़ेगा, जो आज हमको समझ में आया। यू आदरणीय जज साहब यू ललित साहब का जो रुख देखे आज हम, वह कोई भी सरकार के बात को भी ऐसा बात को नोटिस में नहीं ले रहे थे जिसका सरकार एविडेंस नहीं दे पा रही थी। किसी भी तरह का बात जो भाषण के रूप में कोर्ट में रखा जा रहा है उसको जज संज्ञान में नहीं ले रहे हैं, सरकार के वकील का भी। इसलिए हम लोग भी जो बात रखेंगे, अगर वह सिर्फ बात रख दिया जाएगा तो उसको नोटिस में नहीं लिया जाएगा। इसलिए सभी हमारे प्रतिवादी और कैविएटर, हम भी उसमें शामिल हैं, सबको जितना भी बात कोर्ट में रखना है उस बात को रखने के साथ जो मेंशन किया गया है सो ठीक है, जो डॉक्यूमेंट्स मेंशन नहीं किया गया है एट प्रेजेंट कोर्ट रूम में दिया जाए।
और जितना बात हम रखे हैं कोर्ट रूम में, उसका एविडेंस हम निश्चित रूप से, एविडेंस का मतलब वह बिहार सरकार का कोई ना कोई एक्ट होना चाहिए, कोई ना कोई रूल होना चाहिए जिसमें हम जो बात कह रहे हैं, या भारत सरकार का कोई एक्ट होना चाहिए, एनसीटीई का कोई रूल होना चाहिए, आरटीई का कोई रूल के अंदर में वह बात होना चाहिए। तो सारा एक्ट के दायरे में और एक्ट के एविडेंस के साथ, प्रमाण के साथ कोई भी बात रखा जाएगा तो अभी कोर्ट उस पर संज्ञान लेगा, अदरवाइज हम लोगों के खिलाफ और निगेटिव ही वातावरण बनेगा। इसलिए हमारा जो भी हम अपने बिहार सरकार बनाम बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ एस एल पी दो सौ इक्यावन ऑब्लिक अठारह और एस एल पी एक सौ उनहत्तर ऑब्लिक अठारह में जो जरूरी चीज़ है, बात रखा जाना है, उसके लिए आज से रणनीति फिर कल के लिए बन चुकी है। उसके लिए आज पूरा रात अभी भी हम लोग ए साहब के कार्यालय में ही हैं लाजपत नगर में, यहाँ पे पूरा रात तैयारी चलेगा और सुबह में फिर जाके सुंदरम साहब से फाइनल डिस्कशन होगा। उसके बाद सब लोग अपना एविडेंस के साथ कोर्ट में रहेंगे। कल सरकार, अभी सबसे बड़ा बात है ना कि कोर्ट रूम में सभी टॉप के लॉयर जो हम लोग जिनको भी किए हैं, जैसे सुंदरम साहब को किए तो ग्यारह बजे से लेके पूरा समय तक कोर्ट रूम में रहे। सारे सीनियर लॉयर को लगातार कोर्ट रूम में रहना पड़ेगा, क्योंकि जब सरकार के बहस को वो सुनेंगे नहीं तो फिर उसका जवाब देने में बहुत कठिनाई होगी। तो सारे लोगों को हमको लगता है यह बात समझना चाहिए कि अगर हम लॉयर को साहब को रखे हैं तो उनको कोर्ट रूम में उपस्थित भी रखना हमारे लिए एक महत्वपूर्ण कार्य है, उसको निश्चित रूप से अंजाम दिया जाना चाहिए, जिससे कि हमारे सारे लॉयर इस बात को समझें कि हमको वहाँ पे अभी उनको कोई सुन के बताएगा और खुद से वो सुनेंगे तो दोनों में, दोनों को बहुत आसमान ज़मीन का अंतर हो जाएगा। जो खुद से सुनेंगे और उसका कैसे कार्ड तैयार किया जाएगा ये खुद ही वो तय करेंगे। तो ये बहुत आज हमको वो चीज़ देखने को मिला कि जब सुंदरम साहब पूरा टाइम कोर्ट में थे तो अगला किस बात के लिए कौन सा रणनीति और क्या एविडेंस हमको कल के लिए चाहिए, वो आज के बहस के आधार पर चिन्हित कर लिया, फाइंड आउट कर लिया गया, उसकी स्ट्रेटजी बन गई और पूरे रात काम करके उसको तैयार करना है। तो अब हमको लगता है कि सुनवाई जब तक चले, हमारे अधिवक्ता का जो टीम है, ब्रीफिंग टीम, सबको रत जगह करना पड़ेगा। और हमारा सौभाग्य है कि बिहार के शिक्षक के तरफ से जो हमारे साथ तमाम अधिवक्ता महोदय हैं वो रात भर अपना काम करने के लिए शेड्यूल भी निर्धारित कर चुके हैं। सीनियर लॉयर के कार्यालय के जितने भी अधिवक्ता हैं सुंदरम साहब के, वो लोग भी पूरे रात काम करके कल के लिए, फिर पूरे रात करके परसों के लिए तैयार करने का जो एविडेंस तैयार करने का बात है उसको शुरू कर दिया गया है। मतलब अब इस केस को हम लोग किसी के सहानुभूति पर नहीं जीतने जा रहे हैं। इस केस को जीतना है तो अपने अधिवक्ता के तर्कसंगत एविडेंस के साथ किए जाने वाले बहस के आधार पर ही हम लोग को जीतना है। अब कहीं कोई सहानुभूति नहीं कि जज साहब शिक्षक के पक्ष में, ऐसा कोई बात नहीं। आज सरकार से कई बार ऐसा क्वेश्चन हमारे कोर्ट के जज साहब के द्वारा किया गया, ललित साहब के साथ द्वारा और अभय अभय मनोहर सापरे जी के द्वारा कि उसका जवाब नहीं था, उसका जवाब सरकार के पास नहीं था। अगर के तो इसका इसी तरह का सवाल हम लोगों से भी किया जाएगा, तो हम लोगों के पास सारा जवाब होना नितांत आवश्यक है। हम तो सर अपने तरफ से जो प्रयास है वो हो कर रहे हैं, पूरा साथी है इसमें लगे हुए हैं। अभी भी हमारे साथ जितना भी है राज्य के प्रदेश के उपाध्यक्ष पंकज कुमार सिंह जी, कोषाध्यक्ष प्रशांत कुमार जी, प्रदेश सचिव विपिन बिहारी भारती जी, रामचंद्र जी तो यहाँ ही है। तमाम स्टेट कमेटी के लोग रात भर आज एविडेंस के लिए अपना काम करेंगे। लॉयर जो हमारे हैं सारे लोग लगे हैं। तो बिहार के सभी शिक्षक भाई बहन से हम यही कहना चाहते हैं कि आप निश्चित रूप से जीतिएगा। संघर्ष ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों को करने का जरूरत है जो हम लोग कर रहे हैं। मन में कहीं तरह किसी तरह का संशय मत रखिए, तैयारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। उसके लिए हम लोग रात दिन दिल्ली में काम कर रहे हैं, हमारे पूरे अधिवक्ताओं की टीम काम कर रही है, इसके लिए आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए। लेकिन आप लोगों का भी जो हम कल रात में भी बताए थे कि हमारे अधिवक्ता साहब के तरफ से हमारे आ, सभी लोगों के आग्रह पर बिहार के शिक्षक भाई बहन के भावना को मेरे द्वारा बताए जाने पर और मजबूरियां को बताए जाने पर उन्होंने आज से जो अपना ग्यारह लाख का फीस था उसको आज से उन्होंने फिफ्टी परसेंट उसमें हम लोगों को रिलैक्स देने का वचन दिए थे, जो आज से हम लोग के ऊपर लागू भी हो गया। आज से हम लोग उनको साढ़े पाँच, ग्यारह लाख की जगह साढ़े पाँच लाख रुपया और ए ओ आर साहब का भी जो ब्रीफिंग का था उसमें भी हम लोगों को रिलैक्स मिला है। तो हम लोगों के लिए एक बड़ा राहत है। लेकिन जिस तरह के सरकार का स्ट्रेटजी है, अब यह केस कितने दिन तक चलेगा, तीन दिन चार दिन, इसका तो कुछ समझ में नहीं आता। तो अभी आप लोगों का जो सहयोग आ रहा था वो सर सहयोग आते रहना जरूरी है। जितना सक्षम है आप अपने आपके जिला, आपके पंचायत, आपके ब्लॉक के शिक्षक, उनसे वह सहयोग जारी रखना आप लोग को है, क्योंकि अभी हम लोगों का साथ में लंबा संघर्ष दिख रहा है और उसके लिए हम लोगों को जो ही फीस निर्धारित है उसको तो देना ही है। तो उस आधार पर आप लोगों का सहयोग था, उसको रोकिएगा मत, उसको जारी रखिएगा। और कोर्ट रूम के अंदर की जो भी स्थिति बन रही है, शाम में उसके पर डेली के रेट से शाम में उसकी समीक्षा हो रही है और उसके बाद अगले दिन की हम लोगों की रणनीति बन रही है। लेकिन आज की रणनीति हम लोगों की बहुत मजबूत बनी है, जिसको कि अब हम लोग सिर्फ कल कल कोर्ट रूम में लेके खड़े रहेंगे। हमारे सारे लॉयर सीनियर और लॉयर एओआर सारे लोग वहाँ लेके खड़े रहेंगे। आप लोगों को बहुत ज़्यादा सारा ग्राउंड पर सर जितना भी है ना, सारा ग्राउंड पर घेरने की तैयारी है पूरी तरीके से, कहीं पर कोई उसके लिए दिक्कत नहीं है। सरकार के द्वारा जितने भी तरह का आज पूरा दिन सरकार डाइंग कैडर और डाइंग कैडर का इशू को इशू को लाके और फिनांस का इशू लाके पूरा दिन आज कोर्ट में अपना हर बात को रखते रहिए। डाइंग कैडर के जो बिहाफ में हम लोगों का जवाब होना चाहिए वो तमाम जवाब एविडेंस के साथ तैयार है।
जो भी आज सरकार के द्वारा बात उठाया गया है, उसको फिर से हम लोग अपना किस तरह से उसका जवाब तैयार करके रखना है, उसका एविडेंस किस तरह से पूरा बिंदु बार एविडेंस, बिंदु बार जवाब हम लोगों के तरह आज से तैयार होना प्रारंभ हो गया है और पूरे रात में आज कल के लिए तैयार रहेंगे हम लोग, फिर कल का जो स्थिति बनेगा उसके लिए पर तो जीतना हमारा सौ प्रतिशत सत्य है सत्य है, लेकिन सरकार इसको मुश्किल बनाने का कोशिश कर रही है। राह को जो हमारे लिए आसान दिख रहा था उसको कठिन बनाने का कोशिश कर रही है। उस कठिन भरे राह पे हम लोग चलने के लिए पूरा संकल्पित हैं और इस केस को हर कीमत पर जीत के बिहार के शिक्षक भाई बहन, सभी शिक्षक भाई बहन के अधिकार और मान सम्मान की रक्षा के लिए सभी हम लोगों के साथ न्यायिक संघर्ष के टीम संकल्पित है। पूरे बिहार के और सभी जिले के प्रतिनिधि मुख्य रूप से यहाँ आए थे जो न्यायिक संघर्ष में जो न्यायिक संघर्ष में लगे हुए हैं, वो सारे लोग आज यहाँ कोर्ट रूम में थे, सारे लोग कल भी इधर में रहेंगे। सारे लोग अपने स्तर से जितना सहयोग हो पा रहा है, जितना सुझाव हो पा रहा है, वो देने का प्रयास कर रहे हैं। इसलिए आप लोग चिंता में ना पड़े। मुश्किल होता है रोज का रोज सरकार भारत का मिलके, केंद्र का मिलके, बिहार का मिलके मुश्किल हम लोगों के लिए सुप्रीम कोर्ट में खड़ा कर रही है। आज का भी जो रुख था, कभी जज साहब का रुख सरकार के खिलाफ था सख्त, कभी हम लोगों के लिए भी यू टर्न दिख रहा था। तमाम चीज़ों का अध्ययन हो रहा है। आप यह जान लीजिए कि देश के टॉप फाइव के लॉयर अगर हम बोलते हैं तो वह टॉप फाइव के लॉयर हैं, यह कोर्ट रूम में आज उन्होंने प्रूफ किया है। इसलिए आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। आपके भगवान का कृपा है कि हमको एक ऐसे आप लोगों के आशीर्वाद से, सहयोग से लॉयर मिले हैं जो सही में आपके मान सम्मान और अधिकार की रक्षा करने में सक्षम है। वह पहले दिन बहस में आज कोर्ट रूम में हम ही को नहीं दिखा, जिस भी संगठन के प्रतिनिधि थे वो सारे अपने आंख से देखे हैं कि आखिर सुंदरम साहब का, जबकि सरकार को अपना पक्ष रखना था, उस बीच में उनका जो भूमिका रहा और कोर्ट के सामने जो कुछ बातों को लाए, उसे पूरा कोर्ट रूम और सभी संघ के लॉयर भी इस चीज़ को आज देखे हैं कि सुंदरम साहब की तैयारी किस लेवल की है। और हमको लगता है यह उनकी तैयारी सभी के लिए प्रेरणा का काम करेगा। और हमको सारे लॉयर, विद्वान लॉयर हैं, सारे बड़े टॉप टेन के लॉयर हैं, चार पांच, सारे लोग निश्चित रूप से उसी आधार पर कल से तैयार होकर कोर्ट रूम में रहेंगे। तो इसके लिए हम पूरा आशान्वित हैं, लेकिन अपने सारे प्रतिवादी महोदय से भी यही अपील करेंगे कि जो स्थितियां आज कोर्ट में बनी है, सारे लोगों ने देखा है उसको, सभी लोग सर उस पर रात भर मेहनत करके कल के लिए बढ़िया से मजबूती के साथ हम सभी भाई आए। अभी आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाने का समय नहीं है, किसी भी तरह के हम नेतागिरी का समय नहीं है, संघ संगठन के खेल खेलने का समय नहीं है। सब लोग एक दूसरे से मिलके बढ़िया से राय विचार करके अपने अधिवक्ताओं के साथ संघर्ष करके इस केस को जीतने के लिए तमाम एविडेंस के साथ कोर्ट में बात रखने का प्रयास करेंगे, जैसे आज भी हुआ है, जैसे इससे पहले भी हुआ है, यह पूरा विश्वास है। तो बिहार के सभी शिक्षक भाई बहन आप लोग निश्चिंत रहिए, हम लोग के लिए रात नहीं हो रहा है, बहुत दिन से ऐसे रात नहीं हो रहा है, कब सोते थे कब उठते थे पता नहीं चलता था। आज से सोना भी कम है और उठने के फिर आ, काम में लग जाना है सुबह से। आ, तो उसके लिए हम लोग पूरे तरीके से तैयार हैं, कहीं कोई हम लोगों को उसका दिक्कत नहीं, जितना दिन भी केस चले कितना दिन चल सकता है, कंटिन्यू चलना है। आज हुआ केस, फिर कंटिन्यू केस कल हो रहा है, फिर कंटिन्यू केस पंद्रह होगा। आखिर कोर्ट को सिर्फ यही काम तो नहीं करना है, इसलिए बहुत ज़्यादा लेके किसी का भी साजिश हो इसको माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं चला जाएगा। निश्चित रूप से बहुत जल्दी इसको सॉर्ट किया जाएगा। तो आप जो भी हो, हम लोग हर परिस्थिति से निपटने के लिए कोर्ट रूम में आपके तरफ से तैयार हैं, आप लोग बेफिक्र रहें। कोई क्वेश्चन नहीं ना हो सर उसमें, बेफिक्र होके रहें, कोई चिंता मत करिए। इस समय में आप लोगों का आशीर्वाद, आप लोग ईश्वर से प्रार्थना कीजिए, हम लोग को आशीर्वाद भी दीजिए और ईश्वर से प्रार्थना भी कीजिए कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हम लोग को न्याय मिल जाए। बाद बाकी यहाँ कर्तव्य में कोई कमी नहीं छोड़ा जा रहा है। आप लोग के आशीर्वाद से आर्थिक सहयोग भी किया जा रहा है, जितना जरूरत है उतना सहयोग किया जा रहा है। तो हम लोग का मनोबल आप लोगों के चलते बहुत बढ़ा है, लेकिन जो अड़चने आ रही है वह निश्चित रूप से थोड़ा है, उसको दूर करना थोड़ा कठिन है, लेकिन हर कीमत पर हमारे साथ के जो माननीय टॉप के लॉयर हैं सुंदरम साहब और उनके साथ के सभी लॉयर जो हैं वो सारे लोग उसका रास्ता निकाल रहे हैं डे टू डे, और कहीं कोई कठिन बात नहीं है। हम लोग का जो सारा बात रखा जाना है वह बिल्कुल लॉ के आधार पर रखा है, कानून के आधार पर रखा जाना है, रूल के आधार पर रखा जाना है। कहीं कोई अपने मन से भाषणबाजी सड़क के जैसा वहाँ नहीं चलने जा रहा हम लोग की तरफ से, इसलिए आप लोग निश्चिंत रहिए। हम लोग इस केस को जीतेंगे और तर्क के साथ, तथ्य के साथ, प्रमाण के साथ कोर्ट में अपनी बात को रख के जीतेंगे। आप बहस करके ही जीतना है तो उसकी तैयारी आज से सात महीना से चल रही थी सुप्रीम कोर्ट में। और जो खुशी का बात है कि हम लोगों ने तीन बार में ग्यारह ग्यारह लाख तैतीस लाख आदरणीय वकील साहब सुंदरम साहब को दिया है फीस के रूप में, और उनके ब्रीफिंग के लिए दो लाख बीस हजार करके छह लाख साठ हजार, मतलब लगभग उनचालीस लाख साठ हजार रुपया हम लोगों ने खर्च किया, और उसी पैसा का आज रिजल्ट मिल रहा है कि हमारे जो सुंदरम साहब हैं उनको पूरा चीज आज पूरा तरीके से याद है, जिसका नतीजा था कि आज थोड़ा सा भी अगर कुछ गलत बात रखा जा रहा था तो उनके द्वारा कोर्ट का ध्यान आकृष्ट कराया जा रहा था कि यह मिसलीडिंग ऑफ कोर्ट है। इसलिए जज साहब भी समझ चुके हैं कि हम लोगों की तरफ से तैयारी पूरी है और सरकार भी समझ चुकी है कि अब हम मिसलीड कोर्ट को करने में बहस के दौरान सफल नहीं हो सकते हैं। तो ये आप लोगों की अच्छी खबर है कि हमारे अधिवक्ता पूरी तरीके से तैयार हैं और जो और तैयारी आज के बहस के बाद जरूरी समझा गया उसके लिए प्रयास जारी है। तो हमारा यही वकील है, हम लोग तो जग ही रहे हैं, आप लोग सोइए, आराम से सोइए, हम लोग आपका भाई हैं, हम लोग आपका लिए पूरा रात में भी जगेंगे, दिन में भी काम करेंगे, कहीं कोई टेंशन लेने का बात नहीं है। फिर ज़रूरत पड़ने पर कल हम आप लोग के बीच में शाम में जो स्थिति कोर्ट की बनेगी उसके साथ उपस्थित होंगे। अभी हमारे साथ आदरणीय हाई कोर्ट के अधिवक्ता मृत्युंजय कुमार जी, जो निःशुल्क, आप लोग निःशुल्क मतलब समझिए ये ज़बरदस्त प्रेम इनका, जो पटना हाई कोर्ट में जीत दिलाने में राजेंद्र बाबू और पीके शाही के साथ महत्वपूर्ण भूमिका निभाए। आज अपना भाड़ा लगा के, अपना सारा खर्च करके, बिना फीस लिए लगातार तीन दिन से अपना तमाम नुकसान करके, हर बहस में इसी तरह तीन दिन, चार दिन, सात महीना से आज फिर निर्णायक दौर में यहाँ तक हमारे साथ खड़े हैं। और इनका आज भी हम लोग को आश्वासन है कि जब तक यह जीतेंगे नहीं तब तक आप लोग के साथ इसी मोड में तैयारी में लगे रहेंगे और अपना सहयोग देते रहेंगे। इसलिए आप लोग के बीच में उनके द्वारा भी आज कोर्ट रूम में थे, सारे गतिविधि को उन्होंने भी देखा, कोर्ट रूम के बाहर सभी लोगों ने सवाल किया, उसका भी जवाब दिया और आप लोग तक पहुंचाए। आज लाइव के माध्यम से भी वो अभी आप लोग के बीच में दो मिनट अपनी बात को रखेंगे कि क्या स्थिति बनी थी कोर्ट में और उसके लिए हम लोगों की कैसी तैयारी प्रारंभ हो गई आज की स्थिति से निपटने के लिए। तो सरकार कितना भी चाह ले, या बिहार की सरकार अपने सीनियर लॉयर के माध्यम से या भारत की सरकार माननीय अटॉर्नी जनरल के साहब के माध्यम से, उस सारे चीज़ों का अध्ययन जारी है और सारे चीज़ों का ठोस जवाब देने के लिए हमारे अधिवक्ता भी तैयार हैं। इसलिए आप लोग निश्चिंत रहिए, कहीं से घबराने की जरूरत नहीं। जीतना है, थोड़ा सा संघर्ष बढ़ गया है तो उस संघर्ष से हमको घबराना, आपके आशीर्वाद से तो मेरा मनोबल और सातवें आसमान पे पहुंच गया है। इस कठिन परिस्थिति में दो तीन दिन के अंदर आप लोगों ने जिस तरह से आर्थिक सहयोग करके मेरे साथ खड़े हैं इस लड़ाई में, यह जो आप लोगों ने प्रमाण दिया है, इसका तो मैं जीवन भर आभारी रहूंगा। इतना कम दिन में इतना जबरदस्त सहयोग, तन मन धन इसी से कहते हैं। पूरे बिहार के शिक्षक, नए शिक्षक हो, मेरे टेट पास शिक्षक हो या हमारे पहले से नियोजित शिक्षक, शिक्षा मित्र भाई, सभी के लिए समान रूप से समान काम समान वेतन का आदेश सुप्रीम कोर्ट से हमारे लॉयर के द्वारा पारित कराया जाना ही एकमात्र उद्देश्य है, एकमात्र संकल्प है। इसलिए कोई आपस में मनमुटाव भी मत कीजिए इस समय में, कहीं किसी के साथ कोई विभेद नहीं होने दिया जाएगा, सबको समान रूप से उनका अधिकार मिलेगा, क्योंकि सबकी बहाली समान रूप से एनसीटी आरटीई के गाइडलाइन के आधार पे हुआ है, सरकार के आदेश और अनुदेश के आधार पे हुआ है, इसलिए किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा। तो हम फिर आपके साथ कल जरूरत पड़ने पर लाइव होंगे। फिलहाल अभी आप आज के कोर्ट रूम में जो गतिविधि हुई है हमारे द्वारा जो बताया गया, उसके अलावा आदरणीय मृत्युंजय कुमार जी के द्वारा भी सुनिए कि किस तरह का माहौल आज कोर्ट रूम में था। धन्यवाद।
<coughs>
सभी शिक्षक भाई बहनों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आनंद जी बताए हैं, आज कोर्ट में सरकार के वकील जब बहस करना शुरू किए तो जैसा कि हम लोग को पहले से ही आशंका थी और उनके ड्राफ्टिंग से पहले से ही लग रहा था कि ये कोर्ट को मिसलीड करना चाहते हैं, कुछ गलत सलत आंकड़े दे के, कुछ गलत फैक्ट दे के कोर्ट को बरगला के अपने केस की तरफ कोर्ट को मोड़ झुकाव, कोर्ट को झुकाना चाह रहे हैं। हम लोगों की तैयारी पहले से जारी थी, हम लोगों ने जम के तैयारी किया था और इसी का नतीजा हुआ कि जब जब सरकार के वकील कुछ गलत फैक्ट देते थे, हमारे सीनियर एडवोकेट महोदय उस पर ऑब्जेक्शन करते थे और उसको जज साहब एडमिट भी किए, दो तीन बार चार बार जो भी हुआ उसको एडमिट किए, अप्रिसिएट भी किए कि नहीं ये नहीं है, ऐसा है, और उस हिसाब से उनका व्यू भी जज साहब का चेंज होता गया। तो आज तो सिर्फ एक वकील साहब बहस किए हैं, सरकार की, बिहार सरकार की तरफ से तीन या चार वकील साहब हैं, उन लोगों का बहस अभी बाकी है। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के जो वकील साहब हैं, अटॉर्नी जनरल, उनका बहस बाकी है, कल उनका बहस होना है। मुख्य रूप से सरकार की तरफ से बार-बार यही ऑब्जेक्शन उठ रहा था कि डाइंग कैडर है, डाइंग कैडर के साथ कोई पैरिटी नहीं हो सकती है। उसका जवाब हम लोगों के पास तैयार है, हम लोगों को मौका मिलेगा, हम लोग उसका जवाब अच्छे तरीके से देंगे। दूसरा बात, फंड को लेकर के कि हमारे पास उतना फंड नहीं है कि हम सारे लोगों को पैरिटी के हिसाब से दे सकें।
लिस्ट कहाँ है?
सरकार के अधिवक्ता महोदय का यह कहना था कि हम रीजनेबल
लिस्ट देखेगा
अमाउंट दे सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन हम उतना नहीं कर सकते हैं।
थैला फ़ाइल
इस पर भी फंड, फंड पर भी हम लोगों का तैयारी हो चुका है कि उनका कितना फंडिंग है, पहले से क्या है नहीं है।
फ़ाइल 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 है नीचे में। वो ना वो ना वो फ़ाइल।
इसके अलावे जज साहब का ये भी क्वेश्चन आया कि देश के और राज्यों में क्या पोजीशन है, देश के और राज्यों में शिक्षकों को क्या पेमेंट दिया जा रहा है।
फ़ाइल है पीछे में उस बैग के
तो मैं आपको बतला दूँ कि देश के चार पाँच राज्यों को छोड़कर सभी राज्यों में <clears throat> शिक्षकों की नियुक्ति परमानेंट बेसिस पर ही होती आ रही है, चाहे वो राइट टू एजुकेशन एक्ट आने के बाद या उससे पहले। राइट टू एजुकेशन एक्ट आने के बाद बिहार सरकार उसको एक हथियार के रूप में लेके और हमारे यहाँ जो बेरोजगारी का आलम था उसका फ़ायदा उठा के हम लोगों को, हमारे शिक्षक भाइयों को कम वेतन दे के बहाल किए, मजबूरी में लोग बहाल हुए। लेकिन दूसरे राज्यों में ऐसी स्थिति नहीं है। ज़्यादातर राज्यों में पूरे पे स्केल के साथ बहाल किया जाता है, शिक्षकों की बहाली होती है। कुछ दो चार राज्यों में जहाँ पहले पारा टीचर या शिक्षा मित्र जैसे पद पर बहाली हुई थी, वहाँ या तो रेगुलर कर दिया गया या जैसे महाराष्ट्र में था कि वहाँ पाँच साल के लिए पहले पंचायत टीचर या शिक्षा मित्र के रूप में बहाली किया गया और पाँच साल के बाद फिर उनको रेगुलर टीचर बना दिया गया। यहाँ भी बिहार में भी कोशिश वही करना किया गया था कि जो लोग बहाली हुए उनको बहुत तरह की सुविधाएँ देके, ट्रेनिंग करा के उनको परमानेंट किया जाए, लेकिन ये राजनीतिक रूप से उसको दूसरा रूप दे दिया गया, जिसके कारण हम लोगों को, हमारे यहाँ बिहार के शिक्षकों को जो वेतनमान मिलना चाहिए था वो नहीं दिया गया और एक छोटा वेतनमान दे के उनको छोड़ दिया गया, जिसकी लड़ाई हम लोग शुरू किए हैं, लड़ रहे हैं और उम्मीद है, उम्मीद क्या पूरा विश्वास है कि हम लोगों की जीत होगी, हम लोग जीतेंगे। इसके लिए हम लोग दिन रात एक किए हुए हैं, चाहे जिस स्तर तक मेहनत करना हो, जिस स्तर तक जाना हो, हम लोग करेंगे, मेहनत कर रहे हैं और एक एक पॉइंट का हम लोग जवाब तैयार कर रहे हैं। आज जो भी पॉइंट सामने आया, जो भी क्वेश्चन उठ सकता है हम लोगों के लिए हमारे खिलाफ, उस पर हम लोगों ने आज फिर से तैयारी किया है। शाम में कुछ पॉइंट्स को और ज़्यादा मजबूती से उसके फेवर में जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको उठा लाने के लिए उसका जहाँ से भी हुआ उसका व्यवस्था किया गया है। फिर हम लोग उसको कंपाइल करके कल सीनियर एडवोकेट को सुबह में साढ़े आठ बजे हम लोगों को देना है, तो उसकी तैयारी चल रही है। यही सब है और बात बाकी कल फिर देखते हैं क्या होता है, उसके बाद फिर शाम में हम लोग आप लोगों को जानकारी देंगे। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, कुछ सवाल आ रहा था सर आप लोगों की तरफ से कि जज यही रहेंगे, तो ये अब क्लियर हो चुका है कि बेंच हम लोग का यही रहेगा, बेंच यही रहेगा। जज साहब जो अब बहस शुरू हो गई है और सरकार के जो सरकार का बहस था उसका मैक्सिमम चीज जो तथ्य के साथ उनको रखना था वो रखा जा चुका है। तो अब यह बात क्लियर है कि अभय माननीय जज अभय मनोहर सापरे और माननीय जज उदय उमेश ललित साहब ही हम लोगों का पूरा बहस सुनेंगे और उन्हीं के हाथ में अब हम लोगों का जजमेंट है। जो भी हो चिंता मत करिए, हम लोगों को अपने जज, अपने माननीय जो अधिवक्ता महोदय हैं आदरणीय सी ए सुंदरम साहब पर आस्था और भरोसा रखना है, उनके साथ तैयारी करना है और तैयारी के बल पे अपने अपने बहस के बल पे अपने तथ्य और अपने संविधान में जो हमको और जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का पहले का आदेश है और जो हमारा सर्कुलर कहता है उसी आधार पर हम जीते हैं। एनसीटी और आरटी का जो गाइडलाइन है उसी के आधार पे हमको हाई कोर्ट से भी जजमेंट मिला है। तो उस आधार पर उसमें और जो कुछ जरूरी तथ्य और साक्ष्य है उसको देना है और उसी आधार पर हमको जीत फिर यहाँ हासिल करना है। और भी जो बातें हैं उस सारे चीज़ को हम लोग ला रहे हैं। बहुत सारा अब चूंकि बहस शुरू हो गया है तो बहुत सारा बात को रख नहीं पाएंगे आपके पास, तो लेकिन कोर्ट रूम में सारे चीज़ रहेंगे और सारे चीज़ को बेहद मजबूती से हम लोग रखेंगे। आ, इसलिए आप लोग को बहुत चिंता मत करिए, हम लोग पूरी तैयारी में हैं। नींद वींद नहीं आना है अभी हमको, नींद कहाँ आना है, नींद आते रहेगा, काम चलते रहेगा, इसी तरह से होगा। बैटरी सर अब बहुत कम हो गया, पंद्रह परसेंट हो गया। हमारे साथ आज कोर्ट रूम में महासचिव महोदय भी कई ऐसा सवाल है जो आपका चौंतीस हजार पाँच सौ चालीस का ना सर जो मामला है वो भी हम लोगों के तरफ से रखा जा रहा है। उसमें जो हम लोगों के लिए जरूरी फैक्ट्स था चौंतीस हजार पाँच सौ चालीस में, वो सारा चीज़ हम लोग की तरफ से उसको इसमें केस में इन्वॉल्व किया जा रहा है, उस मैटर का भी सारा चीज़। और जहाँ कोई भी चीज़ हम लोगों के लिए ज़रूरी है, अब आज आज बहस शुरू हो गया, बहुत सारा फैक्ट हम क्या रखने जा रहे हैं उसको अब थोड़ा सा देखना पड़ेगा आप सर करने से पहले। तो बहस शुरू हो चुका है, अब कोई सब चीज़ हम लोग को उसको देख समझ के ही आगे रखना है। इसलिए कहीं नहीं सरकार का मोटिव आज सामने आ चुका है, सरकार किस लेवल पर ले जाके कहाँ हमको उलझाना चाहती है वो सारा हमारे लॉयर आदरणीय सुंदरम साहब और उनके टीम के सभी आदरणीय अजय कुमार सिंह, हाई कोर्ट के जो हमारे मित्र हैं, सब लोग हम लोग समझ चुके हैं। और सरकार जो जिस रास्ते पे ले जाके हमको उलझाना चाहती है उस रास्ते पे हम बिना उलझे जीत कैसे हासिल करेंगे, ये हम लोगों के बात को हम लोग सब पूरा लोग समझ चुके हैं। इसलिए आप लोग चिंता मत कीजिए, वो तमाम चीज़ों की तैयारी चल रही है और हर एक चीज़ का काट और एविडेंस हम लोग के पास तैयार है। ऋषि सर कहाँ है आज सवाल आ रहा है, आज आप जान लीजिए जो हम लोगों को यहाँ रहने में फ्री में आवास उपलब्ध कराए हैं और आज भी दिन भर अपने गाड़ी से पूरा हम लोगों को सुप्रीम कोर्ट में सुबह सात बजे से लेके अभी ब्रीफिंग में सुंदरम साहब के यहाँ ले जाना, यहाँ लाना, अभी बेचारे ले गए, उनके घर में कुछ परेशानी था। अभी हमको लगता है कि दस बजे ना, दस बजे हम लोगों को यहाँ छोड़ के ऑफिस में गए हैं। लाजपत नगर में हम लोग ए आर आदरणीय अजय कुमार सिंह जी के ऑफिस में, जहाँ सारा तैयारी भी चल रहा है और जहाँ और काम होना है, तो वहाँ पे अभी हम लोग हैं और वो अभी छोड़ के हम लोग को निकले हैं। तो उनका तो अटूट से मतलब बहुत बहुमूल्य सहयोग हम लोग को मिल रहा है, तो उनका प्रति तो हम लोग आभारी हैं। गड़बड़ नहीं होगा सर, अटॉर्नी जनरल साहब कितना बार गड़बड़, उनको जो जो गड़बड़ करना था वो प्रयास तो बहुत पहले से चल रहा है उनका, कहीं कोई गड़बड़ नहीं है। आपकी तैयारी अटॉर्नी जनरल साहब से कहीं ज़्यादा है, इसमें कहीं कोई संशय मत रहिए। अटॉर्नी जनरल साहब भी वकील हैं तो उनसे भी आ, कोई कमज़ोर वकील आपके साथ नहीं खड़े हैं, वो आज कोर्ट रूम में दिखा है। और दूसरा, सभी लोग के बढ़िया वकील, किसी के बारे में हमारी कोई टिप्पणी नहीं है कौन क्या किए। कम हुआ है जहाँ पे वहाँ पे सब लोग सुधार लेंगे, ऐसा हमको पूरा विश्वास है। आज के बाद सब लोगों की स्ट्रेटजी बन गई होगी, ये मुझे पूरा विश्वास है। आप लोग निश्चिंत रहिए, सब ठीक हो जाएगा, सब लोगों के अधिवक्ता महोदय वहाँ रहेंगे। अब हम रामचंद्र जी का भी कुछ बात रखना, इधर आ जाइए सर, उधर आइए, आइए। अपना रामचंद्र जी भी कुछ अपील आप लोग से करेंगे। अपना कोर्ट रूम में थे दो मिनट और संघ के महासचिव हैं। पंद्रह परसेंट पंकज जी आ जाइए,
बिहार के सभी भाई और बहनों को मेरा नमस्कार।
इसको चार्ज आइए आइए, चार्जर लाइए लाइए,
आज जो कोर्ट रूम ने हमने देखा कि नियोजित शिक्षकों को योग्यता पर एक बार भी सवाल नहीं किया गया, इसलिए कि कोर्ट इससे पहले भी जान चुकी थी और ये जो जवाब दिया गया था हमारे आर साहब और सुंदरम साहब जो तैयार किए थे तो वो भली भांति देख लिए थे, तो कहीं भी एक बार योग्यता पर सवाल ही नहीं किया गया। बार बार डाइंग कैडर डाइंग कैडर जो कि आपके प्रदेश महासचिव और हमारे पटना हाई कोर्ट के ए आर मुसंजा जी ने बताया, तो लगातार पॉजिटिव ही कोर्ट का भी रुख आज पॉजिटिव था और हम जीतेंगे, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी ही।
दस मिनट है, बंद हो जाएगा पाँच बजे। कैसे होगा इधर
रही बात थोड़ा सा वो लगातार बहस हो रही है तो वित्तीय समस्या पैदा हो रही है, तो हम अपने भाइयों बहनों से अपील करेंगे जो सहयोग राशि थोड़ा सा तेज़ी से बढ़ावे और उसको थोड़ा सा इसलिए कि लगातार अगर चौथा दिन भी चले तो पैसे की कमी नहीं होना चाहिए।
ए प्रशांत जी सुनिए ना, उन्हीं को बोलने दे रहे वो उन्हीं इसीलिए
फैसला फेवर में ही आएगा। चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस वाले पर मुद्दा पर भी चर्चा हुई थी या पूर्व की बहाली, जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले जो भी बहाली होती थी उसका सिस्टम अलग था और ये सब तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी ही, कहीं से ये नहीं है जो हम सफल होंगे। अभी अभी होमगार्ड के जवान को भी मिला है यहाँ से सफलता, तो हमें न्यायालय पर आस्था और यू एल ललित पॉजिटिव है और रुख भी उनका पॉजिटिव था। सुंदरम साहब बार बार तीन चार बार लगातार उन जो कोर्ट को मिसगाइड कर रही थी उधर से तो उसको बार बार ये नहीं रखे और पॉजिटिव रहा इनका। और सराची कोर्ट भी पॉजिटिव है और कल भी सरकार के तरफ़ से ही लोग बोलेंगे, लेकिन थोड़ा सा अगर कोर्ट को मिसगाइड किया जाएगा तो हमारे टॉप टेन के अधिवक्ता सी एम सुंदरम साहब कोर्ट में प्रेजेंट रहेंगे। अभी थोड़ा देर पहले ब्रीफिंग हुआ है और लगातार काम चल रही है, हम सफल होंगे। आप थोड़ा सा ये लास्ट फिर मैं अपील करना चाहता हूँ अपने भाइयों और बहनों से, जो थोड़ा सा सहयोग राशि, क्योंकि लड़ाई लंबी है, चौथा दिन भी चल सकती है तो सहयोग राशि के बिना हमारा ये काम नहीं चल सकता, इसलिए सहयोग राशि देने का अपील करें। चलिए, जय हिंद।
अब हमारे साथ अभी दिन भर से मौजूद हैं प्रदेश के उपाध्यक्ष पंकज जी भी आप लोग से दो मिनट मुखातिब होंगे। बैटरी भी बहुत है, दो चार मिनट ही चलेगा।
सर्वप्रथम तमाम बिहार के तमाम भाइयों बहनों को नमस्कार है। अभी अभी सारी सूचना बिहार सरकार बनाम बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ के जो कैविएटर हैं, हम लोगों के सम्मानित प्रदेश अध्यक्ष भाई आनंद कौशल जी के द्वारा तमाम जानकारी दी ही गई है सारे लोगों को। और जहाँ तक सवाल है आज जो आदरणीय आनंद कौशल जी के द्वारा जो हमारे एवार थे या जो हमारे अधिवक्ता थे इस दरमियान जो बात उभर करके सामने आई है, उसमें जो बात आज, चूँकि मैं इसलिए आज आप लोगों के सामने में खड़ा हूँ कि हमने समझा है, चूँकि आदरणीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष कोर्ट रूम में मौजूद थे, सब कुछ देख रहे थे उसके बाद जो समझ में आई, जो बात आज कोर्ट रूम के अंतर्गत हुआ है, जो द्विवेदी जो द्विवेदी जी द्विवेदी जी जो कोर्ट रूम में उठाए कि कि बिहार का जो नियोजित शिक्षक है, इनकी जो बहाली है वो लोकल बॉडी के माध्यम से हुआ है, पंचायत प्रखंड नियोजन इकाई के माध्यम से हुआ है, जिस पर हमारे जो बड़े अधिवक्ता थे सी एस सुंदरम साहब, उन्होंने काफ़ी गंभीरतापूर्वक बीच में रोकते हुए जो बात कहा है कि ठीक है, इनकी बहाली पंचायत नियोजन इकाई के द्वारा हुआ, प्रखंड नियोजन इकाई के द्वारा हुआ, लेकिन जो सवाल है कि आखिरकार बिहार का जो शिक्षक, बिहार का जो विद्यालय है, वो विद्यालय गवर्नमेंट डील करती है या पंचायत नियोजन इकाई डील करती है या पंचायती राज संस्था। उन्होंने सवाल क्रिएट किया कि बिहार का जो विद्यालय है वो आ, उनको कौन डील करता है, पंचायती राज संस्था या सरकार डील करती है, कौन उनको गाइड करती है, जिस पर स्पष्ट रूप से जो सरकार के वकील थे द्विवेदी साहब, वो निरुत्तर दिखे।
इससे साफ जाहिर हो रहा है कि सरकार लगातार कोर्ट को सरकार के द्वारा, उनके अधिवक्ताओं के द्वारा लगातार कोर्ट को मिसलीड करने का प्रयास किया जा रहा है। लेकिन आप लोगों के सहयोग से, आप लोगों ने जो निरंतर साथ दिया है, उनके बलबूते जो बड़ा अधिवक्ता खड़ा है, टॉप फाइव का जो बढ़िया अधिवक्ता, नामचीन अधिवक्ता सी ए सुंदरम खड़ा है, जिन्होंने लगातार आज चौथी बार बहस किया है, चौथी बार कोर्ट रूम में प्रेजेंट हुए हैं, जिनको हम लोगों के माध्यम से तमाम जितना भी इससे संबंधित साक्ष्य था, आज कुछ बात और छन करके आई। जब हमारी बात हो रही थी आदरणीय ए आर अजय कुमार सिंह जी से, जो कोर्ट रूम से बाहर हुए थे, सी ए सुंदरम साहब से, तो पिछले दिन जो बात उभर करके आई थी कि हम लोग अन्य राज्यों का दौरा कर रहे थे 12 जुलाई को, आज भी वो बात सामने में आई है कि समान काम समान वेतन अन्य राज्यों में भी है। तो ये बात हम लोगों ने आज भी अपना जो अधिवक्ता था उसके माध्यम से हम लोगों ने पूरी मजबूती के साथ कोर्ट रूम में रखा है, जिनकी जारी आदरणीय जो ए आर थे अजय कुमार सिंह जी, सी ए सुंदरम साहब जी, तो उन लोगों के माध्यम से मिला है। हम आज इस लैब के माध्यम से बिहार के तमाम शिक्षक भाई बहन से साफ स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि आज जो लगभग 11 बजे से जो बहस शुरू हुआ वह 4 बजे बहस खत्म हुआ है। इस बहस के दौरान जो बात उभर करके सामने आई है, जो सरकार के अधिवक्ता थे दिन भर जो मिसलीड करने का प्रयास किए, उनको हमारा जो अधिवक्ता था आदरणीय सी ए सुंदरम साहब, उन्होंने जो बार बार रोकते हुए, कोर्ट रूम में रोकते हुए, जो एक तरफ से आदरणीय जो जज थे यू ए ललित सापरे साहब, उनका ध्यान आकृष्ट कराते हुए स्पष्ट कर दिया है कि हमारा जो हाईकोर्ट का निर्णय है वो कंक्रीट है और जो सरकार का जो जो अधिवक्ता है, जो भी लोग हैं, वो लगातार जो है मिसलीड करने का प्रयास कर रहे हैं, कोर्ट को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं। ये बात आज स्पष्ट रूप से कहा गया है। साथियों, आप स्पष्ट हो लीजिए कि हमारा जो कल का जो बहस होना, उसके लिए लगातार हम लोग जब से चार <clears throat> चार बजे जब हम लोगों का बहस खत्म हुआ, उसके बाद से लगातार हम लोग आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष अनंत कौशल जी के नेतृत्व में लगातार तैयारी में जुटे हुए हैं। वहाँ से सीधे हम लोग ए आर अजय कुमार सिंह के पास पहुँचे, जो आज बहस हुआ उस तमाम बारीकी बिंदु पर हम लोग चर्चा किए। चूँकि अधिवक्ता एक विशेषज्ञ होता है, जो कोर्ट में बहस होता है उस उसकी बारीकी जानकारी उन्हीं को होती है। उनके माध्यम से पुनः हम लोग सी ए सुंदरम साहब के पास पहुँचे और कल जो बहस होना है उस बहस के लिए कैसे क्या करना है, किस तरह की तैयारी करनी है, कल क्या होना है, उन्होंने स्पष्ट कहा है कि कल कौन-कौन लोग बहस में आएंगे। आप लोग स्पष्ट हो लीजिए कि कल सरकार के स्तर से जो सरकार के अन्य अधिवक्ता है, राकेश द्विवेदी हैं, गोपाल सुब्रमण्यम स्वामी हैं, मुकुल रोहतगी हैं, गोपाल सिंह हैं, ये लोग बहस करेंगे, अटॉर्नी जनरल बहस करेंगे। उसके बाद फिर हम लोगों का जो अधिवक्ता है वो बहस करेंगे और जो हमारा फैक्ट है।
जो हम लोगों ने लगातार हमारा जो अधिवक्ता आज चौथा बार बहस किया, पूरी तैयारी के साथ हम आज संतुष्ट इसलिए हैं कि उन्होंने मेहनत किया है आज, और आज कोर्ट रूम में सारे लोगों ने इस बात को एक्सेप्ट किया है कि हमारे जो अधिवक्ता थे माननीय सी ए सुंदरम साहब, उन्होंने पूरी मजबूती के साथ जो बिहार के चार लाख शिक्षक भाई बहन है उस उसके हक में उसके आ, उसके अधिकार, मान सम्मान और अस्तित्व संरक्षण के लिए संपूर्ण रूप से बीच बीच में जब जब राकेश द्विवेदी कोर्ट को डाइवर्ट करने का प्रयास किया गया, उनके द्वारा गुमराह करने का प्रयास किया गया, तो उन्होंने अपनी बात पूरी मजबूती के साथ रखा। तो हम आज काफ़ी संतुष्ट है कि हमने जो प्रयास किया है लगातार छः माह से वो हमारा सफल दिख रहा है और मुझे पूरा उम्मीद है कि कल का बहस और अहम होगा, महत्वपूर्ण होगा और हमारा अधिवक्ता पूर्ण रूपेण से तैयार रहेगा। और जो न्यायिक तैयारी है, इस न्यायिक तैयारी में आ, हमारा जो सी ए सुंदरम है संपूर्ण रूप से कल जो बहस होने वाला है उस बहस में अहम भूमिका निभाएगा। जो पिछले दिन जो बात उभर करके सामने आई है, RT rule, dying cadre, local body, ये तमाम मैटर हम हमारे ख्याल से हमको नहीं लगता है कि ये सब कोई बड़ी बात है। ये तमाम वही बात है जो पटना हाईकोर्ट ने सिरे से नकार दिया है। हम बिहार के तमाम शिक्षक भाई बहन को स्पष्ट कर देना चाहते हैं। आज हम सोशल मीडिया के माध्यम से देख रहे थे कि हमारा कुछ भाई जो नया बहाल होकर के आए हैं, वो इस तरह के लोग मतलब सोशल मीडिया के माध्यम से अनाप शनाप न्यूज़ फ्लैश कर रहे थे। हमारा पूरा हमारा पूरे टीम का एक संदेश है कि बिहार के चार लाख शिक्षक भाई बहन को एक साथ समान काम समान वेतन मिले, इसमें इसके लिए हम लोग तत्पर हैं। कहीं हम लोगों में कोई भेद नहीं है। 2003 का शिक्षक भी एक है, 2016 में बहाल शिक्षक भी एक साथ है। सारे लोगों को समान काम समान वेतन मिले, इसके लिए हम लोग प्रयासरत हैं और इसके लिए हम लोगों ने ईमानदारी से मेहनत किया है, ईमानदारी से काम किया है और आज भी हम लोग काम कर रहे हैं। सारे लोग आए जो हमारे वकील थे अजय कुमार सिंह, इनसे बात करने के बाद हमारे जो बड़े अधिवक्ता थे जो लगातार चौथी बार बहस कर रहे हैं, टॉप फाइव के अधिवक्ता है, संविधान के विशेषज्ञ हैं, जो लगातार बहस आज भी उन्होंने साबित किया है अपनी भूमिका को, अहम भूमिका को। उनके साथ हम लोगों की जो बात हुई है उनको भी हम लोगों ने स्पष्ट किया है कि हमारा कम से कम हमारा जो चार लाख शिक्षक भाई बहन है उसके फेवर में फैसला आना चाहिए। और उसमें आज कुछ लोग, हमारा कुछ भाई परेशान है, टेट का भाई हो जो कल बहाल हुआ हो, कि कहीं ऐसा तो नहीं कि पुराना भाई को खाली, तो हमारा साफ है कि हमारा पूरा रणनीति है कि बिहार के चार लाख शिक्षक भाई बहन को एक साथ समान काम समान वेतन मिले, इसके लिए हम लोग लड़ रहे हैं। समान काम समान वेतन हमारा एजेंडा है। जहाँ तक सवाल है हम आप तमाम भाइयों बहनों को स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि कुछ लोग बेवजह का मतलब गुमराह कर रहे हैं कि आरटी का रूल, टेट पास, फलना चिलना।
बंद हो जाएगा प्रशांत।
तो आप स्पष्ट हो लीजिए कि बिहार का तमाम भाई बहन आरटी के गाइडलाइन के आलोक में बहाल है। तमाम शिक्षक जो आरटी का गाइडलाइन, आरटी ने कहा कि बिहार का शिक्षक जो है, एनसीटी ने कहा कि बिहार के शिक्षकों को परीक्षा आवश्यकता है। बिहार का तमाम जो पूर्व से बहाल शिक्षक थे उन्होंने <clears throat> दक्षता परीक्षा पास किया। उसके बाद जो नियम आया उसके आलोक में बिहार के शिक्षक भाई बहन टेट पास किए। और जो आरटी की <clears throat> जहाँ तक हमारा अनट्रेंड भाई है जो आज ट्रेनिंग कर रहे हैं, वो भी एनसीटी के गाइडलाइन के आलोक में ट्रेनिंग कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर के कोई भी आज के तारीख में बिहार का चार लाख शिक्षक भाई बहन एनसीटी का जो गाइडलाइन है उसके आलोक में बिहार के सरकारी विद्यालय में कार्यरत है <clears throat> और आरटीई के रूल को फॉलो कर रहे हैं। और सरकार के द्वारा जो भी काउंटर एफिडेविट किया गया है, चार सौ उनसठ पन्ने का जो हलफनामा दायर किया गया है, जो आज जो बात कही गई है, सब कोर्ट को गुमराह करने का एक प्रयास किया गया है। लेकिन जिस तरीके से आज कोर्ट में जज साहब यू ललित ने जिस तरीके से सरकार के वकील को पानी पानी किया है, जब खास करके जब ये बात उभर करके आई कि सरकारी विद्यालय में जो टीचर है वो पंचायत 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 प्रखंड जो संस्था है, पंचायती राज संस्था, उनके माध्यम से जो बहाली की गई है, ये हमारा शिक्षक नहीं है, पंचायती राज इनको गाइड करती है। तो यू ललित ने स्पष्ट किया है कि पंचायती राज अगर इनको बहाल की है तो आप स्पष्ट कर दीजिए कि बिहार का जो शिक्षक है या बिहार का जो स्कूल है वो बिहार सरकार गाइड करती है कि पंचायती राज संस्था गाइड करती है। तो उसमें स्पष्ट रूप से आप तमाम लोग जानते हैं कि बिहार का तमाम सरकारी स्कूल जो है वह बिहार सरकार गाइड करती है, ना कि पंचायती पंचायती राज संस्था गाइड करती है। तो इस परिस्थिति में आ, वो निरुत्तर दिख रहे थे।
लीजिए ना प्रशांत जी बोलिए। बोलिए प्रशांत जी अब दो मिनट बाद बंद हो जाएगा एक ही मिनट में बंद।
आ, हमारा चूँकि जो मोबाइल है वो बैठ रहा है और हमारा भाई जो निरंतर इस लड़ाई में लगे हुए हैं, जो प्रदेश के कोषाध्यक्ष हैं, उन्हें भी अपनी बात रखनी है, तो हम उनसे आग्रह करेंगे कि वो अपनी बात, हाँ कल पुनः हम लोग पुनः आएंगे, पुनः हमसे जो इस दरमियान में जो भी मिस्टेक हुआ होगा हम तमाम भाई बहन से क्षमा चाहेंगे।
फिर हम लोग कल रात में दस बजे। दस बजे।
और हम चाहेंगे कि हमारा जो भाई है जो लगातार लगे हुए हैं, प्रदेश कोषाध्यक्ष हैं, आदरणीय प्रदेश कोषाध्यक्ष प्रशांत भाई अपनी बात रखेंगे। धन्यवाद।
आइए ये जल्दी आइए बंद हो जाएगा। ज़्यादा नहीं दो एक मिनट में बंद हो जाएगा मोबाइल। एकदम बंद होने।
बहुत बहुत धन्यवाद बिहार के चार लाख शिक्षक भाई बहन। बारह बजने वाला है, अभी भी आप जगे हुए हैं और हम लोगों की बातों को सुन रहे हैं। हम इतना ही कहेंगे कि आज बहस हुई, लंबी बहस हुई, साढ़े तीन घंटे, चार घंटे के आसपास बहस हुई और हमारे आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल जी के नेतृत्व में जो भी लड़ाई लड़ी जा रही है, बारीकी से आप लोगों को बताया गया है और कल फिर पुनः बहस होगी। उसके बाद कल सरकार ही पक्ष रखेंगे, सरकार के वकील। उसके बाद फिर पुनः हम लोगों के पक्ष के वकील जो हैं वो पक्ष रखेंगे सुप्रीम कोर्ट में। तो लगता है कि कल सरकार अगर अपने बात को रखेंगे तो उसके बाद परसों और तरसों दो दिन, क्योंकि अधिवक्ताओं की लिस्ट लंबी है, दो दिन और बहस होने की संभावना है तो मतलब साफ है कि तीन दिन और, कल, परसों और तरसों बहस होगी। तो आज लगा के चार दिन हो गया। तो चार दिन में क्या संभावित खर्च होती है? कोषाध्यक्ष, प्रदेश कोषाध्यक्ष के नाते आप सभी भाई बहन से अपील करते हैं कि आपके पास जो भी आर्थिक सहयोग है वो राष्ट्र संघ के खाते में देने का कष्ट करेंगे, क्योंकि चार <coughs> दिन लगातार बहस होने का मतलब है कि लंबा खर्च। इसीलिए आप सभी भाई बहन से आग्रह है कि आप अपने स्तर से, संकुल स्तर से, प्रखंड स्तर से, जिला स्तर से जो भी सहयोग राशि आपके पास जमा है या जो जमा नहीं है, तो आप पूरे बिहार के शिक्षक भाई बहन ये देख रहे हैं कि किस तरह से ये लड़ाई लड़ी जा रही है और सरकार किस तरह से डाइवर्ट करना चाहती है और बहस को लंबा करना चाहती है। इसीलिए हम लोग हर हाल में इस बहस में कंटिन्यू बन, बने रहना चाहते हैं। किसी प्रकार का आर्थिक समस्या हम लोगों के बाधा नहीं बने, इसीलिए आप तमाम भाई बहनों से आग्रह है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक सहयोग देने का कष्ट करेंगे और ये यथाशीघ्र कल से ही डालने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। हम और क्या कुछ कहें। Thank you.
हाँ यहाँ पे हमारे साथ बने हुए हैं जमुई के जिला उपाध्यक्ष जुगल जी भी एक मिनट में अपना कुछ बात रखना चाहते हैं। एक मिनट एक
बिहार के पूरे नियोजित शिक्षक भाई बहन को मेरा प्रणाम। हम जमुई जिला से विशेषकर अपील करना चाहेंगे कि सहयोग राशि जल्द से जल्द भेजने की कृपा की जाए और हमारा बहस बरकरार चलता रहे। और
कहिए त्रिलोकी को
हाँ झाझा त्रिलोकी जी, आप अपना कल एक लाख राशि जमा करिए जो आपने फ़ोन पर बोले थे। धन्यवाद।
चलिए, सब लोग अपना अपना अपील कर रहे हैं। कोई अब हमारा लास्ट में आप लोग से यही कहना है कि आप लोग निश्चिंत रहिए, घर में आराम से आराम करिए। हम लोग आपकी सभी मान सम्मान और अधिकार की रक्षा के लिए संकल्पित हैं, वचनबद्ध हैं। आपकी जीत होगी और शानदार जीत होगी। हाई कोर्ट का एसएलपी लागू होगा, हर कीमत पर लागू होगा। आ, सरकार का हाई कोर्ट का आदेश लागू होगा और सरकार जो एसएलपी दायर की है वह खारिज होगा। यह विश्वास आपको आधे रात में दिला रहे हैं हम। बिल्कुल निश्चिंत होकर सोएँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय शिक्षक से।